जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की वीसी Santishree Dhulipudi Pandit विवादों के घेरे में आ गई हैं। सोमवार को जेएनयू परिसर में कार्यक्रम को संबोधित करने के दौरान उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही जो तेजी से वायरल होने लगी। अपने संबोधन में वीसी ने कहा कि भगवान ऊंची जाति के नहीं हैं और सभी महिलाएं शूद्र श्रेणी में आती हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने महिलाओं को समान अधिकार देने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की बात भी कही। महिला और पुरुष में समानता पर जोर देते हुए वीसी ने कहा कि यूनिवर्सिटी में जल्द ही कुलपति की जगह कुलगुरु बनाने का प्रस्ताव दिया जाएगा। बता दें कि उन्होंने ये सारी बातें doctor B R Ambedkar thoughts on gender justice decoding the uniform civil code में व्याख्यान देते हुए कही। JNU VC ने आगे कहा कि कोई भी भगवान ब्राह्मण नहीं है। हमें मानव शास्त्र के जरिए देवताओं की उत्पत्ति को जानना चाहिए। मानव शास्त्र के अनुसार सबसे ऊंची जाति क्षत्रिय है। भगवान शिव भी अनुसूचित जाति या जनजाति के होने चाहिए, क्योंकि वो सांप लपेटे हुए हैं, बहुत कम कपड़े पहनते हैं और शमशान में बैठते हैं। मुझे नहीं लगता कि ब्राह्मण शमशान में बैठते हैं। JNU VC ने मनुस्मृति का जिक्र करते हुए महिलाओं को शूद्र दर्जे का बताया। उन्होंने कहा, मैं सभी महिलाओं को बता दूं कि मनुस्मृति के अनुसार सभी महिलाएं शूद्र हैं, इसीलिए कोई भी महिला ये दावा नहीं कर सकती कि वो ब्राह्मण है या कुछ और। इस व्याख्यान के दौरान ही Santishree Dhulipudi ने कुलपति शब्द पर भी आपत्ति जाहिर की। उन्होंने कहा कि जब मैं यहाँ आई थी तो हर जगह ही शब्दों का इस्तेमाल किया जाता था, मैंने उसे शी किया, अब हर जगह शी शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि 14 सितंबर को एग्जीक्यूटिव काउंसिल की बैठक है, जिसमें कुलपति शब्द को बदलकर कुलगुरु रखने का प्रस्ताव रखूंगी।